Hello Everyone, Welcome to Student Hub ये वीडियो previous year questions के उपर में है एक बार exam से related सारे previous year questions को ज़रूर चेक करें ताकि जो भी exam related trends हैं जो भी questions हैं जो कि regularly repeat हो रहे हैं उनका एक general idea आपको मिल सके अब previous year questions से ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आप सिर्फ last year का या last session का question paper चेक करें कम से कम पिछले 5 साल के questions को चेक करें और उन्हें खंगाल कर देखें कि कौन से topics regularly repeat हो रहे हैं कौन से topics ऐसे हैं जो कि हर 2 साल या 3 साल में पूछे जा रहे हैं कौन से topics ऐसे हैं जिनको की थोड़ा घुमा फिरा के examiner questions पूछ रहा है इस तरह से अगर आप चेक करते हैं तो आपको definitely कई सारे trends भी लगें एगनू के exams में कई सारे questions बार-बार repeat होते हैं इस तरह के repeat होने वाले questions को अगर आप shortlist करके prepare करते हैं अपने notes prepare करते हैं कहीं और से लेकर नहीं और उनको आप exams में use कर पाते हैं तो यकीन मानिए आपके numbers अच्छे ही आएंगे हमारे चैनल पर भी कई सारे previous year questions uploaded हैं और अगर कोई question paper आपको नहीं मिलता है तो उसका demand आप Instagram पे student help search करके वहां हमसे कर सकते हैं या comment और community section में यहां YouTube पे भी हमसे पूछ सकते हैं मांग सकते हैं इसके अलावे अगर आपको कोई भी doubt होता है तो वो भी आप Instagram पे student help search करके वहां पूछ सकते हैं या यहां पे community या comment section में पूछ सकते हैं हमारे चैनल पे content related भी कई सारे videos uploaded हैं various subjects के जो आपको कोई भी topic को समझने में आपकी मदद कर सकते हैं और अगर किसी content को समझने में आपको दिक्कत होता है तो उससे related video उस content से related topic पे videos, descriptive videos आप अगर चाहें तो हमारी चैनल पे वो भी available हो जाएंगे इसके अलावे आपको various topics से related assignment के topics related and exam point of view से related important notes हमारे blog पे मिल जाएंगे जिसका link इस video के description में है तो एक बार blog को भी check करना ना भूले इसके अलावे blog पे आपको previous year के सारे question papers in text form भी मिल जाएंगे तो overall सारे papers को check करके आप presentation पे अपने answers का ध्यान दीजिए ताकि आपके number सिगनू के exams में अच्छे आ सके तो that's all that I can say for you thank you and God bless